बच्चों, एचीवर्स अकेडेमी में मैं रवे शर्मा आज फिर तुम्हारा स्वाबत करता हूँ आज मैं तुम्हें प्रेड़क स्टोरी एक प्रेड़क कहानी सुराना चाहता हूँ प्राचीन काल से चरी आरे तमाम उक्तियां और मोहावरे तुम सुनते हो लेकिन उन पर ध्यान नहीं देते लेकिन यह कितने महथं होते हैं और हमारे रिशी म्रियों ने इनहें कितना सोच विचार कर बनाया था यह कि तुम्हें इस कहानी के माध्यम से पता चलेगा प्राचीन काल की बात है एक सेट जी अनाज का व्यापार करते थे उनका व्यापार टाफीखल पूल रहा था लेकिन उनके दिल में इसे और आगे बढ़ाने की आकांशा थी तो जो नाज टरेन के माज़म से मालगाड़ियों के माज़म सी आता था उस पर उनकी नजर र insist रही और उन्होंने स्टेशन मास्टर से साठ डाड कर लिए इस प्रकार उन्हें वो जो जो चावल यह हो आदी जो सामान उसमें मालगाड़ियों में आता था वो आधिम बोले पर मिलने लगा इस तरह से उनका व्यापार कारोबार और फल ने पूलने लगा और काफी बढ़ देया कुछ दिन बाद सेट जी ने सोचा कि उनके दिमाग में ये बात आई क्योंकि अनकॉंशिस माइड में आदमी की ये तो रहता ही है कि मैं कौन से पुर्णी के काम कर रहा हूँ और कौन से पाथ के काम कर रहा हूँ तो उनके लगा कि मैं आधिम होले पर ये चावल खरिबता हूँ और इसे बेचता हूँ तो क्योंने कुछ पुर्णी भी किया जाए इसके लिए उन्होंने एक साधू को अपने घर पर आमंत्रित किया और उनके लिए खीर आदी तमाम इन्यन आदी बना कर परोसे और उनको बहुत प्रेम कुल पक्रिलाया और दान दक्षिना आदी दी इसके बाद साधू महादे महीं सो गए और सेड़ जी अपने कमरे में चले थे साधू जब उठे तो उन्होंन देखा कि अलमारी में कुछ रुपाई की गण्डिया रखी होई है साधू जो साधू होते हैं लेकि नजाने क्यों उनके दिल में लालच आदिया और उन्होंने एक गण्डी उठाकर अपनी पोटली में डाल दी ये सोचते हुए कि सेड़ को एक पैकेट का क्या पता लगेगा इसके बाद शाम को वो साधू महोदे अपने बें तभी क्यों रवाना होगा अगले दिन सुबह सेड़ जी ने जब रुपए देखे तो उन्हें पता लगिया कि इसमें से ये गण्डी कम है लेकिन वो ये कैसे सोच सकते थे कि साधू इसको ले गई होंगे उनका शक अपने नौकरों पर गया और उन्होंने नौकरों के एक प्पुला पर उसे पोष्टाइश चुझे करी जब नहीं पता लगा किसी सब ने कहा कि साथ अपने नहीं लिया है तो उन्होंने उनकी पिटाइश जुडू कर लिई इसके बाद तब भी नोटों के बारे में नहीं पता लगा और अगले दिन जब खिर्ण भाव से सेथ पैठे हुए थे तब ही उन्हें वही साधू आते हुए दिखाई पड़े साधू ने पास आपक वो गड़ी मिकानी और सेथ कौंदे को दे दी सेथ ये एक दम आशर चकित हो गए और बोले महत्मन आपके पास ये गड़ी कैसे आई तो साधू ने एक बहुती सुन्दर सा उत्तब दिया साधू ने कहा कि आपका कल मैंने जब अन्य खाया तो नजाने क्यों मेरे दिल में बुरे विचार आए और मैंने ये गड़ी उठा कर रुखन से अपनी पोटली में रखनी मुझे रखता है कि जो अन्द आपने कल मुझे खिलाया वो शायद सही तरिके से अरजित नहीं किया गया था और अगली सुबहे आज सुबहे जब मैं निवर्त हुआ और तब मुझे हचानक पूरा शरीर से जब रखो अन्द आपका निकल गया तब मुझे लगा कि मैंने कोई गलत कार किया और इस काम की सजा निश्चित रूप से आपके नौपरोण को मिल रही होगी और मैं पुर्ण गोबड़ी लेकर आया और मैंने गो आपको दी यहां कहने का ताथ पर यह है कि यहां इस उक्ति के बार में बताना चाहता हूं जैसा खाओ अन वह ऐसा बने मन यह उक्ति हमारे बहुत कमे समय से चली आ रही है लेकिन हम लोग कभी इस प्रधान नहीं देते हैं लेकिन इसमें बहुत बड़ी सच्चाई शिपी हुई है हम जिस प्रकार का भी भोजन ग्रहन करते हैं उसी प्रकार की हमारी प्रवर्ति हमारी वान्सक्ता बनती है इसी दिए ये भी कहा गया है कि हमारे शास्त्रों में तामसी प्रवर्ति होती है तामसी प्रवर्ति यानि कि हम बुरे अन्न ग्रहन करते हैं तो हमारे दिल में बुरे विचार आते हैं उसी प्रकार हम साथ कि अहाग रहन करते हैं तो हमारे रिखे में अच्छे विचार रहते हैं और ये भी कहा गया है जैसा पीओ पानी वैसी बने वाणी यानि कि हम जैसा जल ग्रहन करते हैं हमारी वाणी वी वाणी में भी उसी प्रकार की बिठास आती है तो मुझे उम्बीद है बच्चों कि तुम इस कहानी से जरूर कोई न कोई प्रेड़ना दोगे और इसको अपने जीवन में उतारोगे धन्यवाद